और जो बात जो बात सुधान चुत्रवेदी कह रहे हैं और कल्यान सिंग ने एक इंटिव्यू में कहा है और वो इंटिव्यू पब्लिक दोबेन में उपलब्ध है उन्हें बोला चवान साब ग्रे मंत्री थे उन्हें बोला कि सुनाए गुंबत के आसपास कार से वाग वो गुंबत के उपर चड़ गए है और गुंबत को डैमेज भी कर दिया है लेकिन चवान साब जो बात सुधान चुत्रवेदी ने बोली ये बात आप कान खोल के सुन लेजे मैं गोली नहीं चलवाओंगा मैं कार सेवकों को मरने नहीं दूँगा और उसके बाद कल्यान स चृचिंग इस्तिवा देने के लिए चल दिये और कल्यान सिंग ने उसके बाद अपने कईंटर्विोज मे का कि मेरे लिए सरकार महतफ़ूण से मेरे लिए मेरे लिए रम लला महतफ़ून थे इसलिए एक सरकार जाती तो जाए लेकिन विधी का विधान देखिए बीजेपी की सरकार उत्तर परदेश में मद्धे परदेश में राजिस्तान में बरखास्त हो गई चली गई लेकिन केंदर में बाजे गाजे के साथ वापस आती है और राम नला का मंदिर निर्मार होता है एक अच्छे पती है यह अच्छे बेटे है अपने मा के लिए एक अच्छा बेटा है या अपने अपने बीवी के लिए करें मां का जो अच्छा बेटा होगा वही अच्छा पती होगा है ना होगा यानि एक व्यक्ति एक वक्त में एक अच्छा पती भी हो सकता है एक अच्छा मा के लिए बेटा भी हो सकता और अपने बच्चों के लिए अच्छा बाब भी उसकता है और एक अच्छा जो है देश का नागरिक भी हो सकता है आपको जवाब देदू कोई संदे नहीं है कि 2014 से पहले सम्विधान से उपर ही कुरान थी मैं ऐसे नहीं बोल ला हूँ शरीया के प्राबधान सम्विधान में किसी सेकुलर देश में नहीं अच्छी नहीं है कि उपर कर दिया शरीया को अनिता मैं पूछना चाहता हूँ सिर्म मुस्लिम देशों में यह होता था अनिता एक सेकुलर देश मुझे बता दे जहां ट्रिपिल तलाक हलाला महरम हज सबसीडी वक बोर्ड और शरीया सुप्रीम कोर्ट से उपर होता हूँ यानि यह तो 2014 से पहले यह देश सेकुलरिजिम के नाम पर आंशिक मुस्लिम राष्ट था अब हम उसे वास्विक सेकुलर राष्ट की तरफ ले जाए एक सिकेंद आप भी कुछ कहना चाहरे थे फिर में आ रहो एक सालमानों पर है और कभी भी देश के सम्मिधान को नहीं म मैं अगर सच्चा मुसलमां नहीं हो वालों करते देवानक की अदा दे यह बताईए जब हमारे विज्यानिक अंस्रिक सेया प्रोग करने से पहले क्यों मंदिरों में जाके बत्था टेखते यह बहुत बढ़िया सवाई इस यह आप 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 देखिये देखिये चाहे मून श्च जाहे सन्मिशन जाहे चाहे बड में सब ने वो सुनाए ना भाएक प्रकटकर भाला दीन अ ट्याला कह सलया इतकारी हुशल्य हितकारी उसमें आगे एक नाइन है ब्रम्हांड निकाया, निर्मित माया, रोम रोम पिती वेद कहें यानि वेद कहते हैं कि भगवान के रोम रोम से अगनित ब्रम्हांड बनते हैं अगनित माया बनती है सो मम उर्बासी यह उपहासी सुनत थीर धीर मत थीर न रहे वो मेरे गर्व में समाएं हैं ये बात जिनको मजाक लगती है बड़े बड़े लोगों की बुद्धी विकल हो जाती है नि मल्टी वर्स की बात कही गई है और एक नहीं कई जहों पे कही गई है जब हनुमान जी से परिचे पुछा जाता है तो उन्होंने का मैं उसका दूत हूँ जासु अंस उपजय गुन खानी अगनित उमारमा प्रम्हानी अब मैं कहता हूँ दुनिया के सबसे बड़े अस्ट्रोफिजिक्स और कॉस्पोलोजिस पे से एक काल सेगें नेट पे जाके चेक करिए सी ए आरल एस ए जी इन और उसने क्या कहा है कि केवल मल्टी वर्स का ये कॉंसेट एंशियंट हिंदूज ने दिया था जो कि modern scientific calculation से match खाता है बाकी जगहे पे ऐसा कोई concept नहीं था तो जो इन्होंने बात कही हमारा धर्म विज्ञान की कसोटी के उपर सबसे आगे निकल के आता है ये बात दुनिया के सबसे बड़े कॉस्पोलोजिस तो है के उपर एक डांसिंग शिवा नटराज की मूर्थी दो तंजाओर तमिलना डुबाली नटराज की मूर्थी है वह लगी है और उसके नीचे Austrian scientist फिट्जे कैपरा का quote लिखाए वहां क्यों लगी है चूंकि उन्होंने कहा कि now the science comes to the conclusion that the perpetual creation and destruction of universe is like the cosmic dance of Shiva दुनिया किसी धर्म में नहीं था कि अनंत ब्रम्हांड बनते रहते हैं नश्ठ होते रहते हैं जो हमारे आंग कहा गया प्रलय आती रहती है आप लोग इस चर्चा में आए आपका बहुत बहुत अपिरंदन आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जोर्दा तालिया इस ओडियंस के लिए जोर्दा तालिया हमारे मेमानों के लिए फिलार आज के अडिशन में इता ही नमस्कार राम राम जाहिज